Welcome to exam Vivechna. तो आज हम डिस्कस करेंगे हिंदी प्रैक्टिस सेट टू के लिए। यहाँ पर जो ये है ये है प्रश्न पत्र जूनियर सहायक अध्यापक शिक्षण भर्ती परीक्षा के लिए। ये आपकी हिंदी साहित्य के प्रति परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। जैसा कि हम बात करेंगे LT Commission और टेट, एनटी नेट, PGT Hindi इत्यादि के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिएगा, ठीक है ना, सभी क्या इसको लाभ मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है इसमें पूछा गया था अपभ्रंश काव्य का सुप्रसिद्ध छंद कौन सा है। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है इसका सही विकल्प हो जाएगा पदड़िया। जो पदड़िया है ये अपभ्रंश का, काव्य का सुप्रसिद्ध छंद माना जाता है। अगला क्वेश्चन है दो, पृथ्वीराज रासो मूलतः किस तरह का काव्य है? तो जो पृथ्वीराज रासो मूलतः माना जाता है किस प्रकार का काव्य होगा, तो ये होगा वीर काव्य, ठीक है ना। ए यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार होंगे चंदबरदाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन है तीन, तन चित्तौर मन राजा कीन्हा, इस पंक्ति में किस प्रकार की वर्णन शैली का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर हुआ है समासोक्ति शैली का वर्णन। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। जो ये पंक्ति है पद्मावत महाकाव्य से ली गई है और जो पद्मावत महाकाव्य है ये आपके जायसी की रचना होगी। आपके लिए एक प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपने बताना है पद्मावत महाकाव्य में कितने समय या खंड है, ठीक है ना, या कितने भाग है, इसका आपने कमेंट बॉक्स में अवश्य जवाब देना है। अगला क्वेश्चन है चार, भाषा भूषण के रचयिता कौन है? तो जो भाषा भूषण रचना है इसके रचनाकार हो जाएंगे विकल्प डी जसवंत सिंह। जो ये रचना और कवि हैं ये दोनों ही रीतिकाल से संबंध रखते हैं, इसका भी आपने विशेषकर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, नई कहानी की विशेष उपलब्धि किस क्षेत्र से नहीं रही है? तो जो पांचवें का सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा महानगरीय संत्रास के चित्रण में, ठीक है ना, इसका नई कहानी के उपलक्ष्य में सही कथन नहीं होगा। पांचवें का सही विकल्प बी हो जाएगा। बाकी बदलते सामाजिक पारिवारिक रिश्तों के चित्रण में सही होगा, व्यक्ति के अकेलेपन के चित्रण में ये भी सही होगा, और राजनीतिक मोहभंग के चित्रण में ये भी सही हो जाएगा। हाँ दोस्तों, हमने इससे पिछली वीडियो के टारगेट लाइक का टारगेट रखा था पचास, आप लोगों ने वो कंप्लीट नहीं करा। दोस्तों अनुरोध है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, क्योंकि इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है कि नई वीडियो बनाएं। जितना जल्दी आप हमारे टारगेट को कंप्लीट करते हो उससे हमें प्रोत्साहन मिलता है, इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है। तो इस वीडियो का भी हम लाइक का टारगेट पचास रखते हैं, ठीक है ना, इसको आपने अवश्य कंप्लीट करना है। अगला क्वेश्चन है, अंधे की लकड़ी का क्या अर्थ होगा? तो जो अंधे की लकड़ी का अर्थ होगा तो ये होगा एकमात्र सहारा। सातवें का सही विकल्प सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आठ, नूतन ब्रह्मचारी नामक उपन्यास के लेखक कौन है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट। आठवीं का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, परीक्षा गुरु का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो परीक्षा गुरु है यह उपन्यास है और इसे हिंदी का प्रथम उपन्यास भी माना जाता है और इसका प्रकाशन वर्ष पूछा गया है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए अठारह सौ बयासी। अगला क्वेश्चन है, रीति के लिए मार्ग शब्द का प्रयोग किस आचार्य ने किया है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा विकल्प ए आचार्य कुंतक के द्वारा। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, सूफी काव्य की प्रमुख आधार क्या है? तो जो सूफी काव्य का प्रमुख आधार माना जाता है तो ये माना जाएगा हिंदू प्रेम कथाएं। ग्यारह का सही विकल्प बी हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा? तो यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं, इनमें से एक, एक कथन है जो सत्य होगा, उसे देख लेते हैं। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, ये किसका कथन है? तो ये हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट का कथन, ठीक है ना। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तेरह, यथार्थवाद की मूल विशेषता इनमें से क्या है? तो ये हो जाएगा जीवन से परिचय करवाना। क्या होगा? यथार्थवाद की मूल विशेषता होगी जीवन से परिचित कराना। तो तेरह का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गांधीवादी साहित्यकार कौन थे? तो विकल्प में चयन कीजिए। तो जो गांधीवादी साहित्यकार के तौर पे जाने जाते हैं ये हो जाएंगे भवानी प्रसाद मिश्र। चौदह का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, पूछा गया है किस कवि ने भक्ति, श्रृंगार और वीर तीनों विषयों पर अधिकार पूर्वक लिखा है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा पद्माकर के द्वारा। पंद्रह का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना किस सप्तक के कवि माने जाते हैं? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, तीसरे सप्तक के कवि माने जाते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। अगला क्वेश्चन है सत्रह, इसमें पूछा गया है भक्तमाल के अनुसार रामानंद के कितने शिष्य बताए गए हैं? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, बारह शिष्य बताए गए हैं, उनमें से कबीर प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन है अठारह, मिथक का संबंध किससे माना गया है?
तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा अठारह का ए, अतिमानवीय पौराणिक पात्रों से मिथक का संबंध माना जाता है। अठारह का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, संगीत में एक सुर को दुगने या चौगुने सुरों में दोहराने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आलाप। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संग्रह कौन सा है? तो सही विकल्प हो जाएगा निहार। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, निराला का पहला काव्य संग्रह अनामिका कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो कुछ समय सोचने के लिए देता हूं आपको। सही विकल्प हो जाएगा कलकत्ता से। इक्कीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है बाईस, विजयनी विजय वैजयंती एवं फूलों का गुच्छा किसकी काव्य कृतियां हैं? तो सही विकल्प हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र की। बाईस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ बानवे में ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला था? तो ये मिला था नरेश मेहता को उन्नीस सौ बानवे में ज्ञानपीठ पुरस्कार। सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रीतिकाल के प्रवर्तक माने जाते हैं। तो ये माने जाते हैं केशवदास। चौबीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक चिंतामणि को माना है, इसका आपने ध्यान रखना है। और जो डॉक्टर नगेंद्र है उन्होंने केशवदास को माना है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस, परमेश्वर में कौन सा समास होगा? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बी, कर्मधारय समास। पच्चीस का बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छब्बीस, इसमें पूछा गया है भारतेंदु हरिश्चंद्र की कौन सी काव्यकृति नहीं है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बी, पितर विलाप। जो ये रचना है भारतेंदु हरिश्चंद्र की नहीं होगी। बाकी फूलों का गुच्छा, प्रेम मालिका, प्रेम सरोवर, ये तीनों ही रचनाएं भारतेंदु हरिश्चंद्र की होंगी। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास प्रणीत रामाज्ञा प्रश्नावली किस प्रकार का ग्रंथ है? तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा यह ज्योतिष ग्रंथ है। सत्ताईस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद का प्रथम ऐतिहासिक नाटक माना जाता है।
तो ये माना जाता है राज्यश्री को। बाकी चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामिनी ये तीनों ही जयशंकर प्रसाद के ही नाटक हैं और राज्यश्री भी जयशंकर प्रसाद का ही नाटक है। अगला क्वेश्चन है उनतीस, छायावाद को अनेक प्रवृत्तियों का समुच्चय किस आलोचक ने कहा है? तो जो छायावाद को अनेक प्रवृत्तियों का समुच्चय कहा है, ये डॉक्टर नामवर सिंह का कथन होगा। उनतीस का सही बी विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्मृति लेखा किस लेखक का संस्मरण है? तो जो स्मृति लेखा संस्मरण होगा तो ये अज्ञेय का होगा। तीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इकतीस, निम्न में कौन सी निराला की रचना नहीं होगी? तो यहाँ पर जो विकल्प बी है झरना, यह निराला की रचना नहीं होगी। बाकी परिमल, गीतिका, अनामिका ये तीनों ही रचनाएं निराला की होंगी। झरना है ये प्रसाद की रचना होगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है बत्तीस, बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? तो ये थे जयपुर नरेश जयसिंह के दरबारी कवि। किसके थे बिहारी? जयपुर नरेश जयसिंह के। अगला क्वेश्चन होगा, इनमें से किस आलोचक ने अपना कौन सा आलोचना ग्रंथ लिखकर हिंदी के स्नातकोत्तर कक्षाओं के पाठ्यक्रम में आलोचना के अभाव को पूरा करने का सर्वप्रथम सफल प्रयास किया था? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा श्याम सुंदर दास द्वारा साहित्य लोचन नामक आलोचना ग्रंथ लिखकर, ठीक है। तैतीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। बाकी ग्रंथों को भी देख लेते हैं। जो विश्व साहित्य विमर्श है तो ये किसकी रचना होगी? ये होगी पदुमलाल पन्नालाल बख्शी की। आगे है समालोचना, ये गया प्रसाद अग्निहोत्री की होगी। और जो सबसे प्रसिद्ध है चिंतामणि, ये रामचंद्र शुक्ल की होगी। आपने बताना है कि अब तक चिंतामणि के कितने भाग प्रकाशित हो चुके हैं। ये आपके लिए दूसरा प्रश्न छोड़ देता हूँ। अगला क्वेश्चन है चौंतीस, इसमें पूछा गया है लहरें व्योम चूमती उठती चपलाएं असंख्य नाचती पंक्ति जयशंकर प्रसाद के किस रचना का अंश है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी कामायनी। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही हो होते हैं, बुद्धि नहीं, ये कथन किसका है? तो जो ये कथन है ये हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट का। पैंतीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। क्या कथन है? मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं, बुद्धि नहीं, ये कथन हो जाएगा विकल्प डी बालकृष्ण भट्ट का।
अगला क्वेश्चन है छत्तीस, इसमें पूछा गया है सभ्यता कोई और ही चीज है, उसका देह से इतना संबंध नहीं जितना मन से। ये कथन प्रेमचंद की किस कहानी का अंश है? तो यहाँ पर जो छत्तीस है इसका सही विकल्प भी बताना है। तो छत्तीस का सही विकल्प हो जाएगा सभ्यता का रहस्य, ठीक है ना। यहाँ से आपको इनकी एक कहानी का नाम भी पता चल जाएगा कि सभ्यता का रहस्य प्रेमचंद जी की ही कहानी है, ठीक है ना। यहाँ पर कथन को फिर से देख लेते हैं, सभ्यता कोई और चीज है, उसका देह से इतना संबंध नहीं जितना मन से। तो ये कथन प्रेमचंद जी की कहानी सभ्यता का रहस्य से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है सैंतीस, कामता प्रसाद गुरु का हिंदी व्याकरण विषय ग्रंथ जो नागरी प्रचारणी सभा काशी से प्रकाशित हुआ था उसका नाम क्या था? तो इसका नाम था हिंदी व्याकरण, ठीक है। इसको ढंग से पढ़िए प्रश्न को। कामता प्रसाद गुरु का व्याकरण विषय ग्रंथ कौन सा है? हिंदी व्याकरण है। और ये कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो ये वो था नागरिक प्रचारणी सभा काशी से प्रकाशित, ठीक है ना। इसका भी ध्यान रखिएगा, प्रश्न इस प्रकार से भी बन सकता है। अगला प्रश्न है अठतीस, इसमें पूछा गया है प्रादेशिक बोलियों के साथ ब्रज या मध्य प्रदेश की भाषा का आश्रय लेकर एक सामान्य साहित्यिक भाषा स्वीकृत हुई है जिसके चारणों ने नाम दिया। तो जिसे चारणों ने क्या नाम दिया था? अठतीस का सही विकल्प हो जाएगा डी, पिंगल भाषा। चारणों ने इसे पिंगल भाषा नाम दिया था। अगला क्वेश्चन है हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण दंत व्यंजन ध्वनि है, तो ये कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा ध, विकल्प सी सही होगा उनतालीस का। अगला क्वेश्चन है चालीस, बहग्रहण जिसमें सूर्य या चंद्र पूर्णतः ढक जाए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, खग्रास। अगला क्वेश्चन है इकतालीस, निम्नलिखित में से कौन सी कृति दंडी रचित है? तो ये हो जाएगी विकल्प ए, काव्यादर्श। इकतालीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हरिनाम शब्द किस विभक्ति किस वचन का रूप है? तो बयालीस का सही विकल्प हो जाएगा षष्ठी विभक्ति होगी और बहुवचन होगा। जो हरिनाम है ये शब्द षष्ठी विभक्ति और बहुवचन का होगा। बयालीस कैलाश वाजपेयी की साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित काव्य रचना कौन सी होगी? तो ये होगी विकल्प सी, हवा में हस्ताक्षर। जो हवा में हस्ताक्षर है कैलाश वाजपेयी की रचना होगी और ये साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजी गई है। तरतालीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौतालीस, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा सर्वनाम के छह भेद होते हैं, ठीक है। चौवालीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यह है पैंतालीस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित निबंध संग्रहों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो चलिए करते हैं।
तो यहाँ पर जो पहले तो हम कूट का चयन कर लेते हैं, सही कूट कौन सा होगा? तो सही कूट हो जाएगा यहाँ पर विकल्प डी। तो जो युग संधियों पर ये किसका, युग संधियों पर ये किसका निबंध होगा? तो ये हो जाएगा अज्ञेय का निबंध, ठीक है ना। वाद विवाद संवाद ये किसका निबंध होगा? तो ये नामवर सिंह का निबंध होगा। विराम चिन्ह ये किसका निबंध होगा? तो ये रामविलास शर्मा का निबंध होगा। बाकी शब्दिता ये किसका निबंध होगा? ये धर्मवीर भारती का निबंध होगा। एक बार फिर से देख लेते हैं, युग संधियों पर ये निबंध होगा अज्ञेय का, और जो वाद विवाद संवाद है ये नामवर सिंह का निबंध होगा। विराम चिन्ह ये आपका रामविलास शर्मा का निबंध होगा, और शब्दिता यह निबंध धर्मवीर भारती का होगा। तो इस प्रकार जो यहाँ पर कूट डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियालीस, इसमें पूछा गया है चंद्रलोक के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर आपने चयन करना है, तो ये हो जाएंगे विकल्प डी जयदेव। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस, लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने पर समन्वय करने का अपार धैर्य रखता या लेकर आया हो, उनका सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है। तुलसीदास के संबंध में यह कथन किसका है? तो ये कथन हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी का। द्विवेदी जी कहते हैं लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो, उनका सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा हो। तो ये तुलसीदास के लिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर अड़तालीस, इसमें पूछा गया है रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन होंगे? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी इंशा अल्लाह खां। आगे है हिंदी की कालजयी पत्रिका हंस के संस्थापक का नाम बताइए। तो प्रश्न संख्या उनचास में हिंदी की कालजयी पत्रिका हंस के संस्थापक का नाम होगा विकल्प बी प्रेमचंद। अगला क्वेश्चन है सम्मेलन पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो जो सम्मेलन पत्रिका है इसका प्रकाशन होता है इलाहाबाद से। पचास का सही विकल्प डी हो जाएगा।
केंद्रीय।
हिंदी निदेशालय के अनुसार मानक उच्चारण क्या होगा? तो यहाँ पर जो उच्चारण होगा तो ये होगा छियासठ, विकल्प डी बिल्कुल सही होगा। कई छाछठ बोलते हैं, कोई छियासठ बोलते हैं, कोई छियासठ बोलते हैं, तो ये नहीं होगा। क्या होगा छियासठ का सही? तो ये होगा विकल्प डी छियासठ। अगला जो प्रश्न है ये है बावन, क्रिया के उस रूपांतर को क्या कहते हैं जिससे उसके कार्य व्यापार के समय और उसकी पूर्ण अथवा अपूर्ण अवस्था का बोध हो? तो ये कहा जाता है काल। बावन का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तिरपन, अत्यावश्यक में संधि विच्छेद कौन सी होगी?
तो ये होगी विकल्प ए, अति जम आवश्यक। ए सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है चौवन, फलों के निम्नलिखित नामों में से कौन सा एक फारसी भाषा का फल है या शब्द है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा अंगूर। चौवन का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है पचपन, आलंबन और उद्दीपन भाव विभावों के कारण उत्पन्न भावों को बाहर प्रकाशित करने वाले कार्य को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है स्थायी भाव। स्थायी भाव नहीं, अनुभाव कहा जाता है। पचपन का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है छप्पन, किस लेखक के इतिहास ग्रंथ में सर्वप्रथम हिंदी साहित्य का काल विभाजन मिलता है? तो ये मिलता है जॉर्ज ग्रियर्सन के। तो छप्पन का सही विकल्प बी हो डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्तावन, इसमें पूछा गया है कहानी और कहानीकार की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है, तो वो कौन सा होगा? तो वो हो जाएगा विकल्प डी, ठेस जनेंद्र की कहानी नहीं होगी। बाकी वापसी उषा प्रियंवदा की कहानी होगी, यही सच है मनु भंडारी की कहानी होगी, जयदोल अज्ञेय की कहानी होगी। अगला क्वेश्चन है अट्ठावन, निम्नलिखित में से एक कथन गलत है, तो चयन कीजिएगा उस गलत कथन का। तो ये हो जाएगा विकल्प डी, इरावती प्रसाद द्वारा लिखी गई कहानी है। तो ये इरावती प्रसाद द्वारा लिखित कहानी नहीं, उपन्यास होगा, ठीक है ना। डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। बाकी विकल्प ए कामायनी प्रसाद द्वारा लिखा गया महाकाव्य है, सही हो जाएगा। आंसू प्रसाद द्वारा लिखित खंडकाव्य है, तो ये भी सही हो जाएगा। काव्य और कला तथा अन्य निबंध प्रसाद द्वारा रचित निबंध संग्रह है, तो ये कथन भी सही हो जाएगा। विकल्प डी यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उनसठ, आंख का काजल चुराना मुहावरे का क्या अर्थ होगा? तो ये होगा सामने या पास की वस्तु चुरा लेना। 59 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द एक में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, कुलीन में। अगला क्वेश्चन है इक्यासठ, जमादार शब्द स्रोत के आधार पर किस वर्ग का शब्द है? तो जो जमादार होगा तो ये हो जाएगा आपके संकर का। इक्यासठ का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बच्चा लड्डू के लिए रोता है, सही अनुवाद है। तो ये संस्कृत में सही अनुवाद कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा बासठ का विकल्प बी, शिशु मोदकः रोदति। बासठ का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरानी हिंदी नामकरण किसने दिया?
तो ये दिया गया था चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा। तिरसठ का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौसठ, संस्कृत व्याकरण के अनुसार निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो ये हो जाएगा विकल्प बी, मृत्यु उपरांत। चौसठ का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, रातों रात में समास है। तो यहाँ पर बताना है कौन सा समास होगा। तो ये हो जाएगा अव्ययीभाव समास। पैंसठ का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियासठ, इसमें पूछा गया है किस शब्द में विसर्ग संधि है? तो जो विकल्प डी होगा दुष्कर, इसमें विसर्ग संधि हो गई। छियासठ का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सतासठ, संज्ञा के अंत में लगने वाले प्रत्यय को क्या कहते हैं? तो ये कहा जाता है तदित। क्या कहते हैं? तदित। सतासठ का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो ये हो जाएगा विकल्प बी, प्रेमा। बाकी सेवा सदन, कर्मभूमि और निर्मला भी इनके ही उपन्यास माने जाते हैं। सबसे जो प्रसिद्ध है तो वो है गोदान। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, ताई कहानी के लेखक कौन होंगे? तो ये होंगे विशंबर नाथ शर्मा कौशिक। सिक्सटी नाइन का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी, इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागनी बजती है, क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती है? इन पंक्तियों के रचनाकार कौन होंगे दोस्तों? तो ये रचनाकार होंगे जयशंकर प्रसाद। सेवेंटी का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी वन, इसमें पूछा गया है बादलों के घेरे किसकी कहानी है? तो जो बादलों के घेरे होगा तो ये कहानी हो जाएगी आपकी कृष्णा सोबती की। सेवेंटी वन का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी टू, कालिदास की लालित्य योजना किसकी कृति है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी की। अगला क्वेश्चन है छायावाद को छायावाद नाम किसने दिया था? तो ये दिया गया था मुकुटधर पांडे के द्वारा। सेवेंटी थ्री का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, ताप के ताए हुए दिन किसकी रचना है? तो जो ताप पर ताए हुए दिन, ये रचना हो जाएगी आपके त्रिलोचन की। ताप के ताए हुए दिन त्रिलोचन की रचना होगी। चौहत्तर का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, तांबे के कीड़े किसकी एकांकी है? यहाँ पर एकांकी तो नहीं दी है, जो तांबे के कीड़े हैं ये एकांकी होगी, तो बताना है किसकी एकांकी है ये। तो सेवेंटी फाइव का सही विकल्प हो जाएगा ए, भुवनेश्वर की।
अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, अंधेरे बंद कमरे कौन सी विधा में है? तो ये हो जाएगा विकल्प ए, उपन्यास। अगला क्वेश्चन है, मोहन द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है में वाच्य है। तो सेवेंटी सेवन में जो वाच्य होगा तो वो होगा विकल्प बी, कर्मधारय। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी एट, सुख दुख के मधुर मिलन से यह जीवन हो परिपूर्ण, फिर घन में ओझल हो शशि, फिर शशि में ओझल हो घन। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार होगा? तो सेवेंटी एट का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी, दृष्टांत अलंकार। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन, खड़ी बोली के प्रथम कवि कौन है? तो जो खड़ी बोली के प्रथम कवि माने जाते हैं तो ये माने जाते हैं विकल्प डी, अमीर खुसरो। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो जो स्त्रीलिंग शब्द होगा तो वो हो जाएगा अर्गला। एटी का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध बर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर एटी वन का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी, अंत्याक्षरी। बी सही विकल्प हो जाएगा एटी वन, एटी वन का। अगला क्वेश्चन है एटी टू, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती है, वाक्य का शुद्ध रूप कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प बी, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीती है। तो 82 का सही विकल्प बी हो जाएगा। आगे है 83, हिमालय किस प्रकार की संज्ञा है? तो जो हिमालय होगी ये व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। 83 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गवया शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो 84 का सही विकल्प हो जाएगा एया, गवैया में एया प्रत्यय होगा। 84 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 85, जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है उसके लिए एक शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर 85 का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी, विपत्निक। आगे प्रश्न संख्या 86 से 90 तक एक पद्यांश दिया गया है जिसको पढ़कर उत्तर देना है। तो यहाँ पर मैं जो पद्यांश नहीं पढ़ूंगा ये आप स्वयं पढ़िएगा, इसके सिर्फ मैं आपको उत्तर बता देता हूँ इसके क्या-क्या उत्तर होंगे। प्रश्न संख्या है 86, इसमें पूछा गया है धरती पर इंसान के आने के बाद क्या हुआ? तो ये हुआ था जंगल घटने लगे थे, जानवर घटने लगे थे और पक्षी घटने लगे थे। तो 86 का सही विकल्प हो जाएगा डी, ये सभी हुए थे। अगला क्वेश्चन है 87, इंसान बढ़ने लगा बेतहाशा का भाव है।
तो 87 का सही विकल्प हो जाएगा, इंसान खूब तरक्की करने लगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति किसके प्रति नाइंसाफी नहीं करती? तो ये होगा इन सभी के प्रति क्या क्या है, जंगल के प्रति, पशु पक्षियों के प्रति, इंसानों के प्रति। 88 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कविता के अंत में क्या व्यंग्य किया गया है? तो ये किया गया था, इंसानों में अब इंसानियत खत्म हो गई है। 89 का सही विकल्प भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 90, अब कहाँ जाते जंगल का भाव क्या है? तो यहाँ पर जो भाव होगा तो वो हो जाएगा अब जंगल समाप्त होने लगे हैं। 90 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 91, उसने पढ़ा, उसने खोया, उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग दर्शाते हैं। तो ये होगा विकल्प ए, नियम कंठस्थ ना होना। अगला क्वेश्चन है 92, सुहेल एक साल पहले असम से पंजाब आया। वह हिंदी भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियाँ करता है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे? तो ये होगा विकल्प डी, सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर पर प्रोत्साहन देना चाहिए। क्या होगा? सुहेल को भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर पर प्रोत्साहन देना चाहिए। तो 92 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 93, भाषा सीखने से होने वाली त्रुटियाँ। तो क्या होगा यहाँ पर? तो ये होगा भाषा सीखने की प्रक्रिया के स्वाभाविक पड़ाव हैं। जब आप भाषा सीखते हैं उस समय आपसे त्रुटियाँ होती हैं, तो ये भाषा सीखने की प्रक्रिया के स्वाभाविक पड़ाव होते हैं। अगला क्वेश्चन है 94, भाषा तब सबसे सहज और प्रभावी रूप से सीखी जाती है जब क्या होगा? भाषा प्रयोग की दक्षता प्रमुख उद्देश्य हो। क्या होगा? भाषा प्रयोग की दक्षता प्रमुख उद्देश्य हो। 94 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नाटक शिक्षण के सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक महत्वपूर्ण कथन होगा या महत्वपूर्ण होगा? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा पढ़े गए नाटक का मंचन। 95 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्राह्मण अठारह ईस्वी में प्रकाशित पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ये थे प्रताप नारायण मिश्र। जो प्रताप नारायण मिश्र द्वारा प्रकाशित पत्रिका क्या नाम है? तो ये हो जाएगी ब्राह्मण, और इसका प्रकाशन वर्ष क्या था? अठारह ईस्वी। अगला क्वेश्चन है 97, इसमें पूछा गया है 1999 ईस्वी में संपूर्ण साहित्य रचना में किस हिंदी साहित्यकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया था निर्मल वर्मा को। 97 का सही विकल्प सी हो जाएगा। 1999 में निर्मल वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, आंगन के पार द्वार रचना पर सन उन्नीस में से किस साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था? तो ये नवाजा गया था अज्ञेय जी को। कब? उन्नीस में और किस रचना के लिए? आंगन के पार द्वार के लिए उन्नीस में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, आम के पत्ते काव्य पर 2011 ईस्वी में किस साहित्यकार को व्यास सम्मान दिया गया था? तो ये दिया गया था रामदरश मिश्र को। जो आम के पत्ते हैं ये इनकी प्रमुख रचना है, इसीलिए इनको 2011 में व्यास सम्मान मिला था। अगला और अंतिम प्रश्न है, अठारह ईस्वी में हिंदी संवर्धनी सभा के संस्थापक कौन है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, बा, बाबू तोताराम वर्मा। सौ का सही विकल्प ए हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने कुल 100 प्रश्नों को डिस्कस किया। आप लोग अवश्य बताइएगा कि आपके इनमें से कितने प्रश्न सही हुए हैं और जो प्रश्न मैंने आपसे पूछे हैं उनका भी आपको उत्तर देना है। और साथ में ही जो हमने वीडियो को लाइक का टारगेट रखा है पचास, उसे अवश्य कंप्लीट करना है, ठीक है ना। तो ठीक है, यहाँ पर अपनी वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत।